नमस्कार दोस्तों, Muskcon Hunar Art में आपका स्वागत है। दोस्तों, जब हम पेंटिंग बनाते हैं तो पेंटिंग में हमको कहीं-कहीं नदी, तालाब ये दिखाना होता है। तो उसमें कैसे नदी दिखा के उसमें पानी कैसे, उसके पानी की स्थिति कैसे दिखाई जाए, ये आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे। ये देखिए, हमने ये पेंटिंग तैयार कर ली है। अब इसमें हमको ये नदी दिखाना है, यहाँ पे नीचे ये नदी दिखाना है। तो इसमें हम आज आपको कैसे इसमें नदी के लिए पानी इसमें कैसे पेंट करके दिखाएं, ये हम आपको बताएंगे। ये इसके लिए सबसे पहले हम थोड़ा सा ब्रश में वाइट कलर ले लेते हैं और ब्लू कलर। ये पहले देखिए, जब मैंने शुरू में हार्ड बोर्ड अपना तैयार किया था तो बैकग्राउंड में हल्का स्काई ब्लू हमने कलर लगाया हुआ था, पेंट लगाया था। तो ये स्काई ब्लू पहले से बहुत हल्का मेरा लगा हुआ है, लेकिन ये कलर ठीक नहीं है। तो इसके लिए पहले ब्रश में हम थोड़ा सा वाइट कलर लेते हैं और ब्लू कलर लेते हैं और इसको पेंट करना शुरू करते हैं। थोड़ा सा ब्रश में लिनसीड ऑयल भी लगा लेंगे, जिससे कि पेंट जल्दी से और बढ़िया फैले। ये यहाँ पे हमको सेंटर दिखाना होगा। सेंटर मतलब ये पानी की गोलाई यहाँ पे ऐसे दिखाना होगा। तो इसके लिए यहाँ पे थोड़ा सा डार्क होना चाहिए, यहाँ पे ब्लू ज़्यादा लेंगे और ऐसे कर लेंगे। ऐसे करते हुए हम पेंटिंग आगे बढ़ाएंगे। ये देखिए, ब्रश में वाइट कलर, वाइट की क्वांटिटी थोड़ा ज़्यादा होगी और ब्लू कलर लगा के और थोड़ा सा ब्रश में लिनसीड ऑयल लगा लेते हैं और इसको जैसे नॉर्मल हम पेंटिंग करते हैं इसी हिसाब से ऐसे बस पेंट लगाते जाएंगे। इसके बाद से फिर पानी की स्थिति दिखाएंगे। ये देखिए, मैं कर रही हूँ। जहाँ पे पतली जगह है, जैसे यहाँ पे, तो यहाँ पे पतले ब्रश का इस्तेमाल करेंगे। यहाँ पे देखिए, जैसे ये दोनों पाँव के बीच में पतली जगह है, यहाँ पे हमको दिखाना होगा, तो यहाँ पे हम पतले ब्रश का इस्तेमाल करेंगे। ब्रश में थोड़ा सा ब्लू कलर, यहाँ पे हमने कोबाल्ट ब्लू कलर का इस्तेमाल किया हुआ है। आप जब पेंट लेते हैं तो बारह कलर का जो सेट मिलता है उसमें एक डार्क ब्लू होता है और एक कोबाल्ट ब्लू कलर होता है। कोबाल्ट ब्लू कलर का इस्तेमाल पानी दिखाने में, बादल दिखाने में करते हैं, क्योंकि उसमें इसका कलर बहुत बढ़िया आता है। ये देखिए, मैंने यहाँ पे तो कर दिया, अब यहाँ पे ये है जगह, यहाँ पर भी हम करेंगे।
ये देखिए, हमने यहाँ पे ये नॉर्मल वाइट और ब्लू कलर लगा के नॉर्मल पेंटिंग कर लिया है। अब यहाँ पे जैसे ये पाँव दिखाया गया, पानी में डिप दिखाया गया, पानी में थोड़ा सा इनका ये दिखाया गया। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, ब्रश में थोड़ा सा ब्लू कलर लगा के और ऐसे ये करेंगे। यहाँ पे गोलाई दिखाने के लिए ये करेंगे। पतले ब्रश में थोड़ा सा ब्लू कलर लगा के ये अंगूठे के पास ऐसे दिखा देंगे, जिससे कि ये पानी की ये गोलाई दिखाई पड़े। ये देखिए, यहाँ पे मैंने ये पतले ब्रश से गोलाई दिखा दिया। ये देखिए, यहाँ पे ये पतले ब्रश से ये गोलाई दिखा दिया है। अब चौड़े ब्रश का इस्तेमाल करेंगे। चौड़े ब्रश में ब्लू कलर लगा के अब इसी के ऊपर ये किनारे किनारे, ये देखिए, ये गोला ऐसे करते हुए दिखाएँगे। ये देखिए, इससे ये पता चलता है कि जैसे पानी रुका हुआ पानी है, उसमें कोई चीज़ जब डिप होती है तो ये पानी का ये गोलाई गोलाई दिखाई पड़ता है। दोस्तों, ये देखिए, ये पेंटिंग कंप्लीट हो चुकी है। आपको मेरी पेंटिंग पसंद आई हो तो लाइक करिएगा, सब्सक्राइब करिएगा और शेयर करिएगा। और कमेंट बॉक्स में अपने कमेंट ज़रूर हमें भेजिएगा, जिससे हमारा मनोबल बढ़ेगा। और लाइक ज़रूर करिएगा। Thank you.